नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड। देखिए, संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है। पहली बात बता दूं, कंपनी इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट अभी ऑटो इंसिलरीज कंपनी है। एक्चुअली कंपनी नंबर वन में था, कुछ दिनों से देखा जाए तो कंपनी का पोजीशन अभी नंबर टू में पहुंच चुके हैं, क्योंकि इसका जो टोटल अभी मार्केट कैप है उस मार्केट कैप के हिसाब से बात करूं तो संवर्धना मदरसन जो सुमी है तो वो इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी इसलिए बना है क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप अभी 76,000 करोड़ हो चुके हैं। पहले कितना था? 86,000 करोड़ के आसपास था। तो सॉरी, पहले सिक्सटी सॉरी सेवेंटी सिक्स थाउजेंड जो करोड़ है वो बॉस जो है इसका जो मार्केट कैप है उससे भी ज़्यादा था। तो बॉस इंडिया के third largest auto insurance company थे, आज वो सेकंड बन चुके हैं, फर्स्ट बन चुके हैं। तो ये सारे पॉइंट्स को देखते हुए मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि कंपनीज के ऊपर जो ग्रोथ है वो ग्रोथ थोड़ा सा वीक होता देखने को मिला है। फिर भी कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट में इस बार हाईएस्ट सेल्स जनरेट किया, जैसे बीस हज़ार करोड़ से पच्चीस हज़ार करोड़ तक देखने को मिला। और उसी बेसिस में कंपनी क्या किया, एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट और वो भी 500 करोड़ से 600 करोड़ के आसपास देखने को मिला। मतलब एक बेस्ट तरीके से नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिला है। बाकी एज ए इन्वेस्टर प्रोमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास आपको इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाएगा, चाहे वो प्रोमोटर हो, चाहे वो एफ एस हो, चाहे वो डी एस हो, चाहे वो पब्लिक हो। तो इंस्टीट्यूशन क्यों कंटिन्यू कर रहा है? क्योंकि इस कंपनी के बारे में वो लोगों को पता है कि आज नहीं तो कल इस कंपनी एक धमाका परफॉर्मेंस जरूर करेंगे और आगे बढ़ने के लिए दम भी रखेंगे। तो जिस बेसिस में मैं बात कर रहा हूँ इस कंपनी के बारे में, तो आपको एक चीज़ों को समझना पड़ेगा। इस तरीके से कंपनी के ऊपर जब भी आप काम करने के लिए जाएंगे तो इस सारे पॉइंट्स को आपको जरूर ऑब्जर्व करना होगा, सारे पॉइंट्स को जरूर देखना होगा कि एक्चुअली कंपनी किस तरीके से काम कर रहा है। तो अभी देखिए इस कंपनी के बारे में बाकी जो डेटा है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनीज के जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स हैं, तो मैंने क्या किस लेवल में एंट्री लिया वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। पहले देखिए यहाँ पे पैटर्न्स बना, शोल्डर, उसके बाद बिग हेड बना, उसके बाद दो बार शोल्डर बना। तो शोल्डर के बाद दो बार हेड बनने के बाद शोल्डर बना है और शोल्डर बनने के बाद फाइनली क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हो गया। तो कंफर्मेशन होने के बाद एक बार रिटेस्ट किए, इस 200 डेज ईएमए को वो रिटेस्ट किया, उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके ऊपर गया। ऊपर कहाँ तक गया, ऊपर देखा जाए तो ऊपर कहाँ तक गया कंपनी के जो एक स्ट्रांगली जो रेजिस्टेंस है उसी रेजिस्टेंस तक कंपनी गया और उसको रिटेस्ट किया। उसके बाद वो कंपनी नीचे भी आए और इस लेवल को रिटेस्ट किया, उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर जाने का कोशिश किया। अभी इस कंपनी के जो टारगेट निकल कर आ रहा है वो करीबन करीबन एक सौ बत्तीस रुपीज़ के आसपास, और वो टारगेट एंटी लेवल से देखा जाए तो कंपनी 36% के आसपास टारगेट बनने जा रहा है। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट तरीके से टारगेट अचीव होने का कोशिश कर रहे हैं। बाकी आ, आप आपके क्या ओपिनियन है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि फिलहाल के लिए आ, इस रेजिस्टेंस को फेस करने के बाद ही नीचे आया है, तो यहाँ से रिकवरी करने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा प्रेशराइज अभी भी है। तो उस प्रेशराइज को कंट्रोल करते हुए कंपनी आगे बढ़ेंगे, क्योंकि डेली बेसिस वोलेटिलिटी देखने को मिला है मार्केट में, थोड़ा सा अप्स एंड डाउन तो कंटिन्यू होता रहे और इस बेसिस में कंपनी के ऊपर एक प्रेशर तो बनेगा। बाकी आपके क्या राय है इस कंपनी का वो जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है SONA BLW, ये भी एक ऑटो इंसिलरीज कंपनी है। तो ऑटो इंसिलरीज इंडस्ट्रीज में इस कंपनी के ऊपर भी आ, अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस है, क्योंकि इंडिया के फोर्थ लार्जेस्ट कंपनी है और इस कंपनी के जो मार्केट कैप है SONA BLW का मार्केट कैप करीबन करीबन आप देखेंगे तो thirty seven thousand four hundred crore के आसपास देखने को मिला। अभी इस कंपनी के ऊपर एक चीज़ और भी नोटिस करेंगे कि इस कंपनी के जो देखा जाए तो चार्ट पैटर्न है, वो चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखने को मिला, शोल्डर काम हेड काम शोल्डर बना था और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी किया। उसके बाद देखिए रिटेस्ट किया और अभी एक ही रेंज के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है। और मैंने आपको ये भी बताया कि ये लेवल कंपनी के लिए स्ट्रॉन्ग लेवल होगा, इस रेजिस्टेंस को अगर ब्रेकआउट करेगा तो बड़ा धमाका होने का चांसेस होगा। तो देखिए क्या किया, पहले इस एंटी लेवल को रिटेस्ट किया और उसके बाद धीरे धीरे करके वो वापस जाने का कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आ, मैं इसका एंटी लेवल से अगर टारगेट लेवल तक देखूँ तो जो टारगेट निकल कर आ रहा है करीबन 34%। मगर एक, एक मज़ेदार बात यही है कि कंपनी लाइफ टाइम हाई के नीचे टारगेट बन रहा है। तो जब भी कोई कंपनी लाइफ टाइम हाई के नीचे टारगेट बनाए तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है आज नहीं तो कल उस टारगेट को वो फुलफिल करेंगे। तो इसका कहने का मतलब है कि सारी चीज़ों को आपको समझ कर काम करना पड़ेगा, सारी चीज़ों को आपको देख कर काम करना पड़ेगा। तो क्या कंपनी को वो सही में डिसीजन लेने से पहले सही में क्या कंपनी का परफॉर्मेंस सही है वो देखना जरूरी है। जैसे कंपनी के प्रॉफिट मतलब क्वार्टरली जो ग्रोथ है, तो क्वार्टरली रिजल्ट अगर देखेंगे तो पिछले जो क्वार्टर का जो रिजल्ट था उससे भी कंपनी का सेल्स यहाँ पे बढ़ चुके हैं। तो सेल्स बढ़ा है, एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और उस बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट 107 करोड़ से 135 करोड़ तक देखने को मिला। मतलब प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी कंपनीज के ऊपर बैलेंस शीट को देखेंगे तो कंपनी का रिजर्व एक टाइम नेगेटिव में था और उस नेगेटिव रिजर्व को आज 1800 करोड़ तक लेके आए। तो इसका मतलब कंपनी का मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग है। और कंपनी का जो बोरिंग्स है उस बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो कंपनीज के ऊपर देखिए 386 करोड़ के आसपास कंपनी का तो टोटल बोरिंग्स देखने को मिलेगा। तो क्या इस पैसे को वो कंपनी इजीली मिटा सकते हैं? अगर वो देखा जाए तो कंपनी के हाथ में 190 करोड़ है और कंपनी का कर्जा कितना है, 386 करोड़ के आसपास। तो कंपनी 50% पैसा तो मिटा सकते हैं, खुद के हाथ में जो पैसा पड़े हुए हैं उस पैसे से कंपनी खुद के जो कर्जा है उसको मिटा सकते हैं। तो इसका मतलब है कंपनी इजी तरीके से इस आ, सारे पॉइंट्स को वो अब मतलब फुलफिल करके काम करना, मतलब काम करके आगे बढ़ सकते हैं। बाकी मेरे जो राय है मैं ज़रूर इसके ऊपर कंटिन्यू करूंगा, क्योंकि जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना है आ, मुझे लगता है इजीली वो टारगेट को अचीव कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा स्टील। देखिए टाटा स्टील टाटा ग्रुप के एक ट्रस्टेड कंपनी है और इस कंपनी के बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कंपनी इसके ऊपर बहुत पोटेंशियल भी है। क्यों मैं इस तरीके से बातचीत कर रहा हूँ, क्योंकि टाटा स्टील आज का कंपनी है, बहुत पुराना कंपनी है और जमशेद जी टाटा ने इस कंपनी को स्टार्ट किए थे। उसके बाद टाटा ग्रुप के बाकी जो जो फैमिलीज आए, बाकी जो बिजनेसमैन आए, तो वो उन्होंने इस कंपनी को अलग लेवल में ग्रोथ किया। जैसे जेआरडी टाटा ने भी इस कंपनी को ग्रोथ किया। उसके बाद अगर देखेंगे तो रतन टाटा ने भी इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा इस टाटा स्टील के ऊपर ग्रोथ किया। अभी मुझे बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं कि सर आप तो बता बता रहे हैं कि टाटा स्टील बहुत अच्छी कंपनी है, मगर इसका सेल्स ठीक ठाक क्यों नहीं है? क्योंकि इस कंपनी का सेल्स ठीक ना होने के कारण एक रीज़न भी है, क्योंकि स्टील कंपनी जो है वो देखा जाए तो एक मेटल सेक्टर के ऊपर है और मेटल सेक्टर के हिसाब से देखा जाए तो मेटल सेक्टर हमेशा आपको एक चीज़ को ध्यान रखना होगा कि ग्लोबली मार्केट के ऊपर डिपेंड करके चलते हैं, जहाँ पे हाई वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगा। हाँ, इस कंपनी के ऊपर एक चीज़ देखना चाहिए, क्या सही में कंपनी प्रॉफिटेबल में है? हाँ, प्रॉफिटेबल में तो है। बीच पिछले क्वार्टर्स में, पिछले साल में और पिछले क्वार्टर्स में कंपनी लॉस किया था, उसको इस बार ने रिकवरी किया और रिकवरी करने के कारण मैंने क्या किया, इस कंपनी के ऊपर एक ट्रेड लिया। ट्रेड किस तरीके से बना, टाटा स्टील का अगर चार्ट पैटर्न को देखूँ तो कंपनी इसके ऊपर एक कप विद हंड्रेड पैटर्न बना और फाइनली ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट किया। उसके बाद देखिए ऑलमोस्ट टारगेट को अचीव करके नीचे आए। इसका मतलब बेस्ट तरीके से अगर देखा जाए तो कंपनी इस कंपनी के ऊपर बेस्ट तरीके से यहाँ पे एक पैटर्न्स देखने को मिला। बाकी आ, आप किस तरीके से इस कंपनी को सोचते हैं जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा निवेश करके रखे, जहाँ पे होल्डिंग्स भी है, अच्छा खासा इंस्टीट्यूशन के पास भी होल्डिंग्स है, साथ ही साथ आ, देखा जाए तो म्यूचुअल फंड के पास भी है, साथ ही साथ एफ एस के पास भी है और साथ ही साथ प्रोमोटर के पास भी है और पब्लिक के पास भी है। तो हर किसी व्यक्ति के पास इस कंपनी का होल्डिंग दिखेगा। तो मैं इस कंपनी के लिए इसीलिए बुलिश हूँ। बाकी आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। लास्ट जो कंपनी उसका नाम है पिसालो डिजिटल लिमिटेड। तो इस कंपनी के 5500 करोड़ का कंपनी है। तो कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है कंपनी का बोनस। कंपनी हर एक के बदले एक शेयर बोनस के हिसाब से देने वाला है। तो जो लोग बोनस पाना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर एक बार रिसर्च करिए, उसके बाद काम करिए। और वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।